5G तो आएगा ही, उसकी तो बात तभी करेंगे, लेकिन अभी ऑक्शन क्यों नहीं हो रहे और बिहाइंड द सीन ऑक्शन में क्या होता है, प्रॉपर डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में प्रोवाइड करने वाले हैं। आपके मनपसंद टॉपिक है तो वीडियो लाइक कर सकते हो और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर सकते हो। सबसे पहले बात करें तो 5G ऑक्शन में गवर्नमेंट ईजी लैंग्वेज में नीलाम करती है। अब इन spectrum को टेलीकॉम कंपनीज जो इंडिया में नेटवर्क प्रोवाइड करती है उनको बेची जाती है, जो इंडिया रिसोर्सेज हैं। आप इसे किसी भी प्राइवेट कंपनी जो दूसरी फील्ड में काम करती है, जैसे कोयल कॉन्ट्रैक्ट बेस पर कंपनीज गवर्नमेंट को पैसे देते हैं और खदान से कोल निकालते हैं। अब आपको जो सर्विस जैसे कि कोल, इंटरनेट, ब्रॉडबैंड, बाकी जो एयरवेव से आप तक दी जाती है, जिसके बदले में आपसे पैसे लिए जाते हैं। इन एयरवेव्स को यूज करने के लिए लाइसेंस लेना पड़ता है जो spectrum auction में दिया जाता है, जो मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन के अंडर किया जाता है और spectrum auction telecommunication department के अंडर किया जाता है, जो spectrum एलोकेशन को भी देखता है। टी आर ए आई इन सभी टेलीकम्युनिकेशन कंपनीज को बैलेंस रखती है ताकि ओवरऑल ग्रोथ को एक जैसा रखा जा सके। टी आर ए आई स्कूल का पीटी सर जैसा होता है जो किसी रूल को ब्रेक नहीं करने देता। अब एज you know India में 22 रीजन्स है जिनमें से अलग-अलग ऑक्शन परफॉर्म किए जाते हैं, जिसमें फ्रीक्वेंसी बेस्ड सर्कल प्रोवाइड किया जाता है, जिससे बाहर वो अपनी सर्विस प्रोवाइड नहीं कर सकते। जैसे आइडिया कहीं रेंज बहुत ज़्यादा होती है और कहीं तो रोमिंग ही आ जाती है, जिसमें आपको सर्कल अलॉट किए जाते हैं जहां उनकी सर्विस होती है और कहीं नहीं होती तो वहां पर आपको नेटवर्क कम मिलता है। अब कुछ लोगों का कन्फ्यूजन है कि टू जी स्कैम को लेकर, मतलब कि 2008 में ऐसा ऑप्शन हुए थे जिसमें बीड की बजाय पहले आओ और पहले पाओ वाला सिस्टम कर दिया गया था। कुछ लाइसेंस ऐसी कंपनीज तक को भी अलॉट कर दिए गए थे जिनके टेलीकम्युनिकेशन में नाम ही नहीं था पहले, जिनको बाद में बंद कर दिया गया और इसलिए आज बहुत कम टेलीकम्युनिकेशन कंपनीज बच चुकी है। सबसे करंट spectrum auction 2021 में किया गया था, जो जियो, आई और एयरटेल जैसी कंपनीज को अपनी फोर जी वेव spectrum में ऐड करने की मदद कर रहा था ताकि बेटर सर्विस आपको मिले, जिससे आपको कुछ शायद स्पीड फास्ट देखने को मिली होगी। प्रेजेंट टाइम की अगर बात करें तो अब ऑक्शन प्रोसेस कैसी होती है, तो सिंपली बिडिंग प्रोसेस होती है जो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइज करती है। यहाँ गवर्नमेंट मिनिमम प्राइस सेट कर देती है, फिर टेलीकम्युनिकेशन कंपनी बिडिंग करती है और जिसकी बिड सबसे ज़्यादा होती है तो spectrum उनको अलॉट कर दिया जाता है। अब इंडिया में फ्रीक्वेंसी रेट कितना होता है, 700 मेगाहर्ट्ज से 2500 मेगाहर्ट्ज तक, लेकिन मिलीमीटर वेव्स को अभी तक पता नहीं चला है कि वो क्लियरली इंक्लूड की गई है या नहीं। गवर्नमेंट द्वारा ये भी बताया गया था कि ऑक्शन से पहले टेलीकम्युनिकेशन कंपनी को spectrum अवेलेबल करवा दिया जाएगा ताकि 5G की टेस्टिंग की जा सके, ताकि बेस्ट पॉसिबल एक्सपीरियंस आपको प्रोवाइड किया जा सके। लेकिन as we all know testing तो बहुत दिनों से चल रही है, लेकिन ऐसा 5G स्मूथनिंग के लिए किया जा रहा है, इससे सारे रीजन्स में एक साथ अवेलेबल करवाना ईजी हो जाएगा और spectrum बैंड्स मशीन जो पर्टिकुलर रीजन के लिए डेवलप की गई हैं एक तरीके से इंस्टॉल कर सके। और 5G जो इंडिया में लेट हो चुका है वो इसी वजह से हो रहा है क्योंकि चीज़ें अभी भी अंडर डेवलपमेंट में है और अगर एक बार ये सब पूरा हो जाता है तो ऑक्शन आपको बहुत जल्दी देखने को मिलेंगे। कुछ ही महीनों से 5G की बातें बहुत बढ़ चुकी है, लेकिन ऑक्शन अभी तक नहीं हुए हैं जो 5G को लेट कर रहा है। और लीक्स की माने तो विद इन 6 मंथ्स आपको 5G सर्विस कुछ रीजन पे देखने को मिल सकती है। अब बात करें ऑक्शन की, मिनिमम प्राइस जो सेट कर दी जाती है वो मिनिमम इतनी कम होती है कि कंपनीज इसको पे भी नहीं कर पाती।
इसलिए उन्हें बोला जाता है कि प्रॉफिट के साथ साथ आप इन्हें पे कर सकते हो। जो A G R dues, spectrum usage charges जैसे चार्ज उन पर लगा दिए जाते हैं और महीने में कुछ डेट फिक्स कर दी जाती है जिन पर कंपनीज को पे करना पड़ता है। साथ ही spectrum band, spectrum network, equipment और बाकी मशीन्स इंस्टॉल करने में मिलियंस ऑफ डॉलर्स खर्चा आ जाता है, जिसे वो थोड़ा थोड़ा करके पे करते रहते हैं। अब एक आम आदमी की तरह कभी कभार इन कंपनीज से भी पे करने में लेट हो जाती है, जिससे उनका लोन ज़्यादा बढ़ जाता है और ऐसा में गवर्नमेंट कंपनीज के स्टेक अपने अंडर में ले लेती है। जो बिहाइंड द सीन चल रहा है वो मैंने आपको बता दिया। Ministry of telecommunication and T R A I department इन सभी को हैंडल करता है। जो spectrum वगैरह अवेलेबल कराना है वो सब इन्हीं के द्वारा किया जाता है। और अब ट्रायल टेस्टिंग चल रही है जिनके द्वारा ऑक्शंस लेट हो रहे हैं, क्योंकि कहा जा रहा है कि अभी तक सिर्फ आपको जुलाई या अगस्त में ही ऑक्शन देखने को मिल सकते हैं, इससे पहले पॉसिबिलिटीज़ भी नहीं है। अब ऑक्शंस तक तो ठीक था, फिर भी इंडियन रीजन्स में प्रोवाइड कराने के लिए 5G spectrum को इंस्टॉलेशन में बहुत टाइम एंड मनी बहुत ज़्यादा स्पेंड होगा। और आप जानते ही होंगे इनमें एन सेवेंटी एट बैंड्स जो प्रॉपर मिलने वाला है। बाकी बाकी आगे आपको उस ऑप्शन में पता चल जाएगा। लेकिन अब अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक गुड बाय।